आप सभी को प्रणाम, नमस्कार। शक्ति साधना बिना न बनता बिगड़ा कोई काम, नारी तुम हो शक्ति राष्ट्र की, शत शत तुम्हें प्रणाम। भारत की अवधारणा रही है और कहा जाता है कि यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। ये सिर्फ इसलिए नहीं कहा जाता है कि हमें नारियों का सम्मान करना है या हमारे मन में सम्मान है, ये इसलिए भी कहा जाता है कि इस सृष्टि के निर्माण में सर्वाधिक भूमिका जिनकी रहती है वो नारी होती है, वो महिलाएं होती हैं, वो हमारी माँ होती हैं, बहन होती हैं, बेटियां होती हैं। और यदि हम शिक्षा के क्षेत्र की बात करें और उस शिक्षा के क्षेत्र में बच्चे यदि उनके हाथ में सौंप दिए जाएं तो शायद वो सर्वाधिक बेहतर परिणाम हम ले सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि बेटे तो भाग्य से होते हैं लेकिन बेटियां बड़े सौभाग्य से मिलती हैं, और यदि उनको उत्साह दे दें, उल्लास दे दें, साथ दे दें, तो वो अपनी उड़ानों को सिर्फ भारत तक नहीं विदेशों तक भी लेकर के जाती हैं। आज मेरे साथ में एक ऐसी बेटी है, मेरे साथ में है Kiran जी बुडानिया। मैम नमस्ते, आप बहुत बहुत स्वागत आपका। और आपकी यात्रा एक छोटे से गांव से शुरू होती है और वहां से न सिर्फ आप राज्य की राजधानी जाती हैं, देश की राजधानी जाती हैं, बल्कि विदेश तक अपनी उच्च शिक्षा के लिए जाती हैं और लौट करके वापस शिक्षा के क्षेत्र में कार्यरत हैं। आज हम उनसे जानेंगे, बातचीत करेंगे और वो जिस संस्थान मैट्रिक्स को आज बच्चों के माध्यम से आगे बढ़ाने का प्रयास कर रही हैं उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। मैम, आप एक छोटे से गांव से हैं लेकिन आपने अपनी हायर एजुकेशन नेदरलैंड्स, हॉलैंड तक पूरी करी, उसके बाद में आपने विदेशों में काम किया, देश की बड़ी कॉर्पोरेट कंपनियों में काम किया। तो एक बेटी के रूप में, क्योंकि शेखावाटी में या पूरे भारत में ही माने एक समय ऐसा था जब बेटियों को बहुत ज्यादा पंख नहीं दिए जाते थे, ऐसे में भी आपकी जो यात्रा है ये बड़ी परिकथा सी लगती है, तो अपनी यात्रा के बारे में हमें कुछ बताएं।
Thank you Vishnu ji for a great intro. Actually मैं लक्ष्मणगढ़ तहसील में एक छोटे से गांव से बिलोंग करती हूँ, माधोपुरा। और पापा एक गवर्नमेंट टीचर रहे हैं, तो उन्होंने शुरू से ही मतलब जैसे कि अच्छी एजुकेशन पे उनका फोकस था कि अच्छी एजुकेशन इंसान को मिलनी चाहिए। तो उन्होंने हमें सिर्फ दोनों ही बहनों को सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रखा राजस्थान तक। उन्होंने हमें जैसे जो कुछ भी हमने लाइफ में करना चाहा, उन्होंने एजुकेशन के लिए हमेशा हमें मोटिवेट करके रखा। तो अपनी इनिशियल एजुकेशन जैसे यहाँ से राजस्थान से कंप्लीट करने के बाद में मैंने कुछ टाइम जयपुर में भी पढ़ाई करी, दिल्ली में भी पढ़ाई करी। Then for my higher education मैं नेदरलैंड्स भी गई और नेदरलैंड्स में अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद में I have worked in Singapore for some time. From Singapore फिर uh, मैंने मुंबई में काम किया है काफ़ी टाइम तक अच्छे कॉरपोरेट हाउसेस में लाइक डीएनए, जी टीवी वगैरह। और बट क्योंकि साइकोलॉजी एक मेरा सब्जेक्ट रहा है तो देर आई रियलाइज्ड कि uh, मुझे जो छोटे बच्चे हैं, जो यंग माइंड्स हैं, उनके साथ में थोड़ा काम करके उनको थोड़ा सा शार्प करने की, उनको थोड़ा सा मोल्ड करने की ज़रूरत है और उसके लिए मेरे को जो मेरा बर्थ प्लेस है वहीं जा कर के मुझे वो सब करना चाहिए। तो from corporate sector I shifted to Rajasthan in 2012 and since 2012 I am in education field and uh, I like I'm enjoying the company of kids and like enjoying my work.
जैसे आपने बताया कि आपका साइकोलॉजी सब्जेक्ट रहा है, मनोवैज्ञानिक विषय रहा है, तो मनोविज्ञान पढ़ना और पढ़ाना एक सब्जेक्ट के रूप में that's a different thing, but उसी के practical implication, real time implications students के रूप में करना ये थोड़ा सा टफ जॉब होता है, क्योंकि हर आदमी अपने आप में एक यूनिक एंटिटी होता है। तो आप अपनी साइकोलॉजी का स्टूडेंट्स के लाइफ के साथ में अलाइनमेंट कैसे करते हैं? क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि बच्चे जब परेशान हो जाते हैं, हॉस्टल वाले बच्चे जब अपने घर की याद करके मायूस हो जाते हैं, तो एक ही बात कही जाती है कि उनको Kiran ma'am के पास ले जाकर के छोड़ दिया जाए। थोड़ी देर बाद में बच्चे हंसते खिलखिलाते वहाँ से लौट करके अपने कक्ष की ओर, अपने क्लासेस की ओर जाते हैं। तो ये जो साइकोलॉजी सब्जेक्ट है उसका आपने कैसे अलाइनमेंट किया बच्चों के साथ में कि बच्चे इतने बड़े खुश रहते हैं आपसे?
देखिए, क्योंकि आपने कहा कि साइकोलॉजी जो है वो मन का विज्ञान है, तो अगर आप किसी के मन के विज्ञान को समझ लेते हैं तो चीज़ें अपने आप ही आसान हो जाती हैं। एक्चुअली uh, सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि every individual has their own potential, their own qualities. तो जनरली होता ये है कि हम ह्यूमन बीइंग्स हर एक को, बच्चे को या किसी को भी एक ही एंगल से लेकर के चलते हैं, एक ही क्राइटेरिया उसका लेते हैं। बट नहीं, ऐसा नहीं है। सब बच्चे होते हैं, उनके अपने पोटेंशियल होते हैं, उनकी सबकी क्वालिटीज़ होती हैं। डिफरेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस पे बच्चे के जो इंटरेस्ट वेरी करते हैं और करते हैं, तो उन सब चीज़ों को मैं जस्ट बीइंग ए psychologist समझने की कोशिश करती हूँ। बच्चे का इंटरेस्ट समझना, बच्चे की पर्सनालिटी समझनी, जनरली फिर उसके अकॉर्डिंग उस बच्चे को डील किया जाता है, तो बच्चे थोड़ा मेरे साथ में कंफर्टेबल फील करते हैं। बच्चे की इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ही उसकी नीड्स नहीं होती हैं, डिफरेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस पे भी बच्चों की जो नीड्स होती हैं वो अलग अलग होती हैं और उन नीड्स को मैं उसी के अकॉर्डिंग कैटर करती हूँ, जिससे कि बच्चे की पर्टिकुलर डेवलपमेंटल स्टेज में भी कोई किसी तरीके का इम्पैक्ट नहीं आता है, वो पर्टिकुलरली अच्छे से उस फेज को क्लियर कर जाता है और इस तरीके से बच्चे हैं थोड़े से खुश रहते हैं। और हर बार ज़रूरी नहीं है कि मतलब आप सबको एक ही लाठी से हाँक सकते हो।
जी
Sometimes you have to reward the students, sometimes you have to punish the students. तो बच्चे हैं, बस थोड़ा सा ही ऐसे ही निकल जाता है। और
मैम, हम जिन बैकग्राउंड से आते हैं, आप भी एक छोटे से गांव से निकल करके आती हैं, मैं भी एक गांव से आता हूँ। हम लोगों ने बहुत सामान्य से स्कूल्स देखे हैं कि सामान्य से भवन हुआ करते हैं, सामान्य सी चीज़ें हुआ करती हैं और वहाँ से हमने अपनी स्टडीज़ को करा। लेकिन आज जिस भवन में, जिस बिल्डिंग में मैं बैठा हूँ, प्रीमाइसिस में बैठा हूँ, मैट्रिक्स का ये मैट्रिक्स HIGH SCHOOL का ये भवन बिल्कुल वर्ल्ड क्लास कैंपस है। यहाँ आकर के लगता ही नहीं कि हम किसी सीकर जैसी जगह में किसी स्कूल में हैं, हमें ऐसा लगता है कि किसी फॉरेन की यूनिवर्सिटी में हम लोग आ गए हैं।
निश्चित रूप से भवन हमें कंफर्ट देता है, लग्जरी देता है, लेकिन education is not something only about the buildings, it is more than that. तो आज MHS है वो अपने आप में एक ऐसा यूनिक स्कूल है कि जिसने अपने इनिशियल लेवल से लेकर बड़े परिणाम दिए हैं। आज अभिभावकों की बहुत पहली पसंद के रूप में है। आप चूंकि एक फैकल्टी के साथ साथ एक मैनेजमेंट का भी बड़ा पार्ट है, आप MHS के जो है वो मैनेजमेंट का पार्ट है, उसको पूरा देखते हैं, उसके पूरे सिस्टम को देखते हैं, उसके करिकुलम को देखते हैं। यदि मैं ये जानना चाहूँ कि मैट्रिक्स बिल्डिंग तो नो डाउट अपने आप में डिफरेंट है, बहुत अलग है, लेकिन इंटरनल करिकुलम या सिस्टम जो है मैट्रिक्स का वो औरों से क्या अलग है? क्या आप इंश्योर, कैसे इंश्योर करेंगे कि एक बच्चा यदि अभिभावक ला करके आपको सौंपेगा तो उसका ओवरऑल डेवलपमेंट आप करके देंगे?
बिल्कुल ठीक कहा आपने कि शिक्षा जो होती है वो भवन से नहीं होती है। सिर्फ अच्छा भवन होने से मतलब नहीं है कि आप बच्चों को अच्छी एजुकेशन है वो दे रहे हैं। यहाँ पे मैट्रिक्स HIGH SCHOOL में जो सिस्टम हम फॉलो करते हैं वो रेगुलर स्कूल से थोड़ा डिफरेंट है। लाइक प्री प्राइमरी सेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो रेगुलर स्कूल से पहली बात तो ये कि academics को हम थोड़ा सा लेवल अप करके कराते हैं, एंड सेकेंड थिंग कि अप टू फिफ्थ जो फोकस uh, हमारा रहता है वो बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट पे रहता है। लाइक उसकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हो गई, बच्चे का क्रिएटिविटी, क्रिएटिव स्किल्स हो गई, तो इस तरीके की एक्टिविटीज़ वगैरह पे और बच्चे का जो लर्निंग यहाँ पे होता है that is actually fun learning. And if we talk about six to tenth, then six to tenth में हमारा जो कंपल्सरी प्री फाउंडेशन प्रोग्राम चलता है वो बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एज है और कॉम्पिटिटिव एज में आपको जो कंपटीशन है वो डे बाय डे बहुत टफ होता जा रहा है। So if you will not start early you will not be able to fight the competition. So that's why this uh, pre-foundation program we have initiated from grade 6 itself. यहाँ पे हम बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियरेंस पे काम करते हैं, ना कि रोट लर्निंग को थोड़ा सा हम अवॉइड करते हैं और कॉन्सेप्ट क्लियरेंस पे काम किया जाता है, जिससे बच्चा आगे चल करके कि इट्स नॉट नेसेसरी कि आपको जेई या नीट ही करना है, आप अगर यूपीएससी आरपीएससी भी प्लान कर सकते हो। तो जो प्री फाउंडेशन प्रोग्राम में स्कूलिंग और प्री फाउंडेशन दोनों को टारगेट करके चला जाता है। तो यहाँ पे जो हमारा एग्जामिनेशन सिस्टम है, जो बच्चों को हम पेपर पैटर्न जो हम दे करके रखते हैं वो दोनों पैरेलल चलते हैं। और हमारे यहाँ पे जो बच्चे होते हैं वो ना केवल कॉम्पिटिशन्स में बल्कि जो बोर्ड एग्जाम्स होते हैं उसमें भी बड़ा अच्छा स्कोर करते हैं। अब जैसे मैं कंपटीशन एग्जाम्स कह रही हूँ तो आप सोच रहे होंगे कि what kind of competition competitive exams in the school that too up to grade 10। तो स्कूल में हम प्री फाउंडेशन डिवीजन जो है उसमें जैसे एनटीएससी हो गया, नेशनल टैलेंट सर्च एग्जाम है, STSC state talent search exam है, IJSO international junior science olympiad, ANCQ Australian national chemistry quiz. तो इस तरीके के नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के ओलंपियाड्स, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, उनकी प्रिपरेशन कराते हैं, जिनके बेसिस पे बच्चों को स्कॉलरशिप मिलती है हायर एजुकेशन के लिए और साथ ही साथ सर्टिफिकेट्स मिलते हैं। तो जो सर्टिफिकेट्स होते हैं उनके लिए, उनका भी बच्चों को जैसे हायर एजुकेशन में उनको काफ़ी बेनिफिट मिलता है, उनको कॉलेज अलॉटमेंट में, प्लेसमेंट के टाइम पे काफ़ी बेनिफिशियल वो रहता है। तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं अप टू टेंथ। तो टेंथ कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है उसमें जनरली सिलेबस सिक्स से टेंथ तक का आता है, बाकी यही चीज़ें आगे एडवांस होती जाती हैं। तो जब आपके कॉन्सेप्ट्स यहाँ क्लियर हो गए तो उसके बाद में इट डज नॉट मैटर कि whether you are preparing for NEET, whether you are preparing for JEE, UPSC, RPSC, क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। तो एक रेगुलर स्कूल से जब बच्चा आकर के इलेवेंथ या ट्वेल्थ में कोई पर्टिकुलर फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन करता है तो जो हमारे प्री फाउंडेशन प्रोग्राम से जो बच्चा निकला हुआ होता है उसके लिए वो माहौल में, उस एनवायरनमेंट में सेट हो पाना और उस पर्टिकुलर कंपटीशन को क्रैक कर पाना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि हमने उसको यहाँ पे ऑलरेडी इस तरीके के एग्जाम्स का, इस तरीके की क्लासेस का जो एक्सपोजर है वो दिया हुआ होता है। इसके लिए जैसे आ, हमारा खुद का प्लांट स्टडी मटेरियल है, खुद के हमारे जो स्टैंडर्ड टेस्ट हैं, ऑनलाइन टेस्ट भी हैं, जो वीडियो लेक्चर्स हैं, ये सारी चीज़ें बच्चों को इन सारे चीज़ों के अंदर मतलब जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह हैं उनमें काफ़ी हेल्प करती हैं। ये रहता है जैसे टेंथ तक। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की बात करें तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में जैसे हमने हम एनडीए फाउंडेशन चलाते हैं बच्चों के लिए, क्लैट फाउंडेशन चलाते हैं, नीट एंड जेई तो you know कि they are the separate wings, है ना, वो डेडिकेटेड हैं उसी फील्ड के लिए कि नीट का अलग फाउंडेशन प्रोग्राम चलता है और उनका वहाँ चलता है। But in this campus students who are willing for NDA और for CLAT, so with the regular schooling they have the facility of uh, NDA foundation and CLAT foundation as well.
Okay
So this is, these are the kind of things we do here.
Okay तो हम यूँ कह सकते हैं कि ये स्कूलिंग का एक नया पैटर्न है, ये नई दुनिया है। कोविड के बाद में चीज़ें काफ़ी बदली हैं। तो मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा मैम कि कोविड के पहले ऑफलाइन एजुकेशन थी, आज भी ऑफलाइन का कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन एक समय आया कोविड का जब हम सब लोग घरों में सिमट गए थे, तब भी मैट्रिक्स हाई स्कूल वैसे ही अपने स्टूडेंट के साथ कनेक्टेड था, वैसे ही काम कर रहा था। ये सब आपने कैसे मैनेज किया और अब कोविड जाने के बाद में भी क्या टेक्नोलॉजी को साथ में यूज़ करके स्कूलिंग को आप बेहतर बना रहे हैं?
बिल्कुल ठीक कहा आपने। एक्चुअली जो कोविड का जो टाइम था, तो बिफोर कोविड टाइम की जब कोविड की कोई संभावना भी नहीं थी, हमने सोचा भी नहीं था, उसी समय से, उस समय से पहले ही जैसे हमारी खुद की पेरेंट ऐप भी है, स्टूडेंट ऐप भी है, और सब टॉपिक्स के सिक्स्थ ऑनवर्ड्स, जैसे सारे सब्जेक्ट्स हैं, मान लीजिए केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में मैटर चैप्टर है, तो मैटर चैप्टर के सारे टॉपिक्स के वीडियो लेक्चर्स हमारी फैकल्टीज के द्वारा बनाए हुए हैं, उनके ऑनलाइन टेस्ट भी हैं। तो जब कोविड टाइम आया था तो हमें किसी तरीके की परेशानी इसलिए नहीं हुई क्योंकि वी वर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड। ये सारी चीज़ें हमारे ऑलरेडी मतलब चल रही थी, क्योंकि हम मान लीजिए कि अगर कोविड नहीं भी आता, आज भी हम जैसे ऑफलाइन क्लासेस हैं, बट बच्चा किसी भी कारणवश स्कूल नहीं आ पाया या कोई हॉस्टलर है, उसके घर पे फंक्शन हो गया, वो चार दिन क्लास अटेंड नहीं कर सकता बच्चा, तो उस केस में जो हमारी स्टूडेंट ऐप है वहाँ पे वीडियो लाइब्रेरी रहती है, तो बच्चा उन पर्टिकुलर वीडियोस को जो जो क्लासरूम में पढ़ाए जा रहे हैं उन वीडियोस को वो वहाँ पे देख सकता है। बच्चे ने अगर मान लीजिए कि हाफ ईयरली एग्जाम है, बच्चे ने चार चैप्टर्स उसने तैयार करें, उसको अपनी प्रिपरेशन चेक करनी है कि मेरी प्रिपरेशन किस लेवल की है, तो बच्चा उन पर्टिकुलर फोर चैप्टर्स को सेलेक्ट करके ऑनलाइन एग्जाम में अपीयर हो सकता है। उसके बाद जैसे ही बच्चा अपना एग्जाम सबमिट करता है तो उसके पास एक असेसमेंट रिपोर्ट आता है, तो बच्चे को एक फेयर आइडिया हो जाता है, अपना एनालिसिस हो जाता है कि okay fine, in these particular topics of the chapter I have scored very good and in these few और in this particular topic I have some doubts. तो वो डाउट्स को क्लियर करने के लिए we give three four types of solutions. Like number one, doubt class. Evening में डाउट क्लासेस का प्रोविजन रहता है हमारे, ताकि हमारे बच्चों को ट्यूशन्स वगैरह के लिए नहीं परेशान होना पड़े। और ये बेटर भी रहता है कि जो टीचर्स आपको क्लासेस में पढ़ा रहे हैं, अगर आपके कोई डाउट है वही टीचर सॉल्व भी करते हैं तो आपको उसका बेनिफिट काफ़ी मिलता है। सेकंड, जो video lectures, I already said कि वीडियो लेक्चर्स हैं तो वो टॉपिक के अकॉर्डिंग है। ये भी नहीं है आप यूट्यूब वगैरह पे देखते हो कि इतने लेंथी वीडियोस रहते हैं तो बच्चे को इंटरेस्ट डेवलप नहीं होता है, पर ये टॉपिक के अकॉर्डिंग है, तो जिस पर्टिकुलर टॉपिक में आपको देखना है आप पर्टिकुलर उसी टॉपिक को सेलेक्ट करके देख सकते हैं। तो इस तरीके की कुछ ये जो इनोवेटिव चीज़ें हैं उसी के कारण ना तो हमें कोविड में प्रॉब्लम हुई, क्योंकि हम ऑलरेडी मतलब ये चीज़ें हमारे पास थी और हम हमारे स्टूडेंट्स को, जैसे कि हम वर्ल्ड क्लास एजुकेशन की बात करते हैं तो ये ऑलरेडी हमारे प्लान में थी कि हम दे रहे हैं और हम देंगे। तो कोविड टाइम भी स्मूथली निकल गया, हमारे बच्चों को किसी भी तरीके की एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉब्लम नहीं हुई, हंड्रेड परसेंट उनका सिलेबस हुआ दोनों कोविड में, और अभी भी है जो सारी चीज़ें स्मूथ हैं वो चल रही हैं।
चल रही हैं। चलिए मैम, आपने चूँकि खुद ने एजुकेशन फॉरेन में लिया है तो भारत की शिक्षा व्यवस्था और वहाँ में कुछ तो अंतर आपको भी अनुभव हुआ होगा। तो यदि मैं ये कहूँ कि शेखावाटी के जो अभिभावक हैं, स्कूलिंग में जो भी अपने बच्चों को सोच रहे हैं कि हमें उनको एक अच्छे स्कूल में एडमिशन दिलवाना है, तो आप अपने उन एक्सपीरियंसेस के साथ में, अपने शेखावाटी के एक्सपीरियंसेस के साथ में क्या मैसेज उनको देना चाहेंगी?
देखिए, मैसेज मैं यही देना चाहूँगी कि स्कूल्स तो बहुत हैं और सारे स्कूल्स बहुत अच्छे हैं, बट जिस तरीके की क्वालिटी एजुकेशन हम यहाँ प्रोवाइड कराते हैं वर्ल्ड स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, जिस तरीके से मैंने बताया कि ऑनलाइन लेक्चर्स हैं, ऑनलाइन टेस्ट है, that too in when the schools are in offline mode, doubt classes हैं, तो और apart from this like the different types of sports facilities, students को uh, जिस स्पोर्ट में उसको इंटरेस्ट हो तो उसके अकॉर्डिंग सारे कोचेस वगैरह अवेलेबल अवेलेबल हैं। तो Matrix is the best I think platform. और जो मैंने uh, चीज़ें यहाँ मिस करी थी और जो मैंने वहाँ यहाँ से जब इंडिया में मैं पढ़ कर के जब मैं अब्रोड गई थी तो जो चीज़ें मैं मिस करती थी वो मैं यहाँ देख सकती हूँ कि वो चीज़ें यहाँ प्रोवाइड कराई जा रही हैं। तो आई थिंक मैं
आइए और अपने बच्चे को लेकर के आइए और आप तक दीजिए।
बिल्कुल।
और मैं आप सभी लोगों से, आप Kiran ma'am हमारे साथ थे, मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है कि जीवन का जो सबसे बचपन का जो समय होता है वो हमारे बनने और बिगड़ने का समय होता है। ऐसे में यदि सही अभिभावकों के हाथों में, सही टीचर्स के हाथ में, सही सिस्टम के हाथ में अपना बच्चा सौंपेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी चिंताओं को विराम मिलेगा कि मेरा बच्चा वहां तक पहुंच पाएगा या नहीं पहुंच पाएगा जहां हम उसकी अपेक्षाएं लेते हैं। क्योंकि यहाँ पर मैम खुद साइकोलॉजी से हैं, मनोविज्ञान को समझते हैं, काउंसलिंग के माध्यम से भी ये उस बच्चे की हर उस इंटीरियर, उसकी जो इनहेरेंट कैपेसिटीज होती हैं, उसकी जो क्षमताएं होती हैं, उनको वास्तविक रूप देने का प्रयास करते हैं। तो यही अनुरोध है और यही आप सबसे अपेक्षा है कि आप अपने बच्चे को एक श्रेष्ठ स्कूल में भेजिए, अच्छे लोगों के हाथ में सौंपिए और निश्चित हो जाइए कि वो एक अच्छा भविष्य का नागरिक बन सके, देश को आगे बढ़ा सके, स्वयं को आगे बढ़ा सके। बहुत बहुत धन्यवाद।